जैसे कोई मनश्य किसी सुन्दर इस्त्री के प्रेम में पढ़ जाता है जो जागते हुए उसी की कलपना और सोते में उसी के सपने देखता है इस प्रकार निरंतर चिंतन से आसक्ति की नियुपर काम की भावना उभरने लगती है काम या वासना में थोड़ी भी रुकावाट आने से क्रोध का आगबन हो जाता है जहां क्रोध है वहां सम्मों अथ्वा आविचार अथ्वा आविवेक भी है जिस प्रकार प्रचंड वायो के जोके से धीपक की ज्योधी बुझ जाती है उसी प्रकार काम जनिद अविवेक की आधी से मनश्य की इसमती नश्ट हो जाती है और जब इसमती भ्रंच हो जाता है तब बुझ नाश्ट में कितना समय लगता है पार्थ पार्थ